Hello everyone, welcome back to my channel. मैं गीत कौशिक। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही सुंदर सा स्लीव का डिज़ाइन बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने फ्रेंड्स एक स्लीव ले ली है, मैं एक ही स्लीव पे डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। उसके बाद हम इसे फोल्ड करके और जो हमें अपना बॉर्डर बनाना है हम वो बॉर्डर बना लेंगे। जैसे कि आप video में देख सकते हो कि मैंने कैसा बॉर्डर अपनी स्लीव का तैयार किया है। बड़ा ही सिंपल और अच्छा है, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने अपने जो पूरा कमीज़ है उसकी नीचे दामन पे और जो हमारी सलवार की मोहरी है उस पे सेम बॉर्डर बनाया है। तो ऐसे हम ये बॉर्डर बना के तैयार कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स इस पे मैं कट दूंगी। कट देने के लिए सबसे पहले हम बुकरम लेंगे और उसे डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स हम आधा इंच नीचे की साइड छोड़ देंगे और उसके बाद जितना हमें कट देना है, मैं फ्रेंड्स अपना सेवन इंच का ये कट दे रही हूँ, सेवन एंड हाफ इंच का, तो मैं ये निशान लगा लूँगी। आप चाहे तो इस कट को कम या ज़्यादा कर सकते हो, बट मैं सेवन इंच का कर रही हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स हम इस कट का हाफ करेंगे जितना हमारा होगा। ये मैंने पौने चार का चार कर लिया हाफ करके। अब फ्रेंड्स जितनी मोटी हमारी स्लीव होगी उसी के अकॉर्डिंग हम ये कट देंगे। जैसे मेरी जो स्लीव की बॉटम फाइव इंच है तो मैं ओनली ढाई इंच का ये कट दूंगी। अगर आपकी कम है तो वो कट आप कम दोगे। ये सवा दो इंच पे मैं ये निशान लगा लूँगी, उसके बाद ये ढाई इंच हो जाएगा। ऐसे मैं ये शेप देते हुए ये अपनी जो कट है उसकी शेप बना दूंगी। आपको स्लीव के अकॉर्डिंग ही ये इसकी चौड़ाई रखनी है, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी लोग हैं ये जो नहीं बताते हैं कि हमें ये कट कितना चौड़ा रखना चाहिए। तो आप अपनी स्लीव के अकॉर्डिंग, यानी जो स्लीव की बॉटम है उसके अकॉर्डिंग ये कट रखोगे। ऐसे निशान लगा के हम अपने जो पैटर्न है उसे कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको video अच्छी लगे तो video को लाइक ज़रूर करने कर लेना और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। हमारा ये पैटर्न कट हो गए हैं दोनों, आप देख सकते हो दोनों बिल्कुल सेम कट किए हैं मैंने एक दूसरे के ऊपर रख के। ये दोनों पैटर्न कट करने के बाद फ्रेंड्स अब इसे हम अपनी स्लीव के साथ अटैच करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि मैंने ये कितना बड़ा कट किया है। जैसे ये हमारी स्लीव है और जो हमारा कट है ये जितनी हमारी बॉर्डर से अलग बची हुई स्लीव है ओनली आधा आधा इंच या पौना इंच के करीब हम दोनों साइड छोड़ रहे हैं। पौना इंच के करीब तो छोड़ ही लेना, नहीं तो आधा इंच कम हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे पैटर्न को हम कपड़े पे सिलाई लगा के अटैच कर लेंगे। जैसे हम गले पे सिलाई लगा के अटैच करते हैं गले को कपड़े के साथ, ऐसे ही हम सिलाई लगा के अपने पैटर्न को अटैच कर लेंगे। ये हमारा पैटर्न अटैच हो गया है। उसके बाद फ्रेंड्स हम जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी फोल्ड करके हमारे जो ये पैटर्न है इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। ये मैंने तैयार कर लिया। अब फ्रेंड्स इस पे हम बीच का निशान लगाएंगे। ऐसे बीच से फोल्ड करके बीच का निशान लगा लेंगे, क्योंकि हमें ये स्लीव के बीच में देना है, इसीलिए हम पूरे पे बीच का निशान लगा लेंगे। और ये हमारी स्लीव पे क्रीज लाइन बनी हुई है बीच की, इस पे निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे अपने रख के और जो हमारी पिन होती है पिन से हम इसे सेट कर लेंगे, या आप सिलाई लगा के भी इसे सेट कर सकते हो। ऐसे हम इसे सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद फ्रेंड्स जैसे हम गले में पास पास से सिलाई लगाते हैं बुकरम के, सेम ऐसे ही हम इस जो हमारा बुकरम का पैटर्न है उसी के पास पास से सिलाई लगा के पूरे पे सिलाई लगा के इसे तैयार कर लेंगे। ये फ्रेंड्स मैंने सिलाई लगा के तैयार कर लिया। अब हम धागे को कट करके और निकाल लेंगे। अब हम इसके जो बीच का मार्जिन है इसे हम कट करेंगे। इसे हम बीच से फोल्ड करके और ऐसे अंदर से पूरे को कट कर देंगे। कट करने के बाद फ्रेंड्स इसमें हम नोचेज लगा देंगे ताकि अच्छे से ये फोल्ड हो जाए। अब फ्रेंड्स इसे हम अंदर की साइड फोल्ड करके और कच्चा बखिया लगा देंगे, मतलब कच्ची सिलाई लगा देंगे, क्योंकि यहाँ पे तुरपाई होगी, तुरपाई से ही फिनिशिंग आती है फ्रेंड्स, इसीलिए हम कच्ची सिलाई लगा के इसे तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स video अच्छी लगी तो video को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो फ्रेंड्स ऐसे मैंने पूरे पे सिलाई लगा के इसे तैयार कर लिया है। ये हमारा डिज़ाइन तैयार हो गया। ऊपर और नीचे हम इस पे बटन लगाएंगे। बटन से ही हमारी काफ़ी अच्छी लुक आएगी। फोल्ड करने पर ऐसी शेप आती है और खोलने के बाद हमारी स्लीव की ऐसी शेप आती है। और मैं आपको पहनने हुए की भी आपको ये डिज़ाइन दिखाती हूँ। पहनने के बाद हमारी स्लीव का ये डिज़ाइन आएगा। तो फ्रेंड्स आपको video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट video में। Thanks for watching.